Hello to everyone, welcome to my channel RS NOTES। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं, जिससे आगे आने वाली वीडियोज़ की सूचना आपको मिल जाए। आज हम केशवदास की काव्यकला के बारे में जानेंगे। आपको केशवदास की फ़ोटो दी गई होगी स्क्रीन पे। केशवदास की काव्यकला के बारे में जानने से पहले हम केशवदास के जीवन के बारे में कुछ जानेंगे। केशव या केशवदास का जन्म पंद्रह सौ पचपन विक्रमी में हुआ था। केशवदास हिंदी साहित्य के रीतिकाल की कवित्री के एक प्रमुख स्तंभ हैं। वे संस्कृत काव्यशास्त्र का सम्यक परिचय कराने वाले हिंदी के प्राचीन आचार्य और कवि थे। इनकी मृत्यु सोलह सौ अठारह विक्रमी में हुई थी। आइए अब केशव की काव्य कला पर प्रकाश डालें। रीतिकालीन परिवेश आत्म प्रदर्शन साहित्य दृष्टि से ज्ञान प्रदर्शन का परिवेश था। जीवन के समस्त क्षेत्रों में दिखावा प्रमुख हो गया था। साहित्य का क्षेत्र भी इससे अछूता नहीं रहा। उल्लेखनीय है कि रीतिकाल में साहित्यकारों के मध्य पांडित्य प्रदर्शन की प्रतिद्वंदिता सी आरंभ हो गई थी। यद्यपि यह पांडित्य मौलिक नहीं था, क्योंकि इसके लिए संस्कृत भाषा की काव्यशास्त्र मान्यताओं का सहारा लिया गया था, परंतु यह प्रस्तुति भी अपने आप में किसी काव्य कौशल से कम नहीं थी। लक्षण, लक्ष्य, लक्षण का मतलब है परिभाषा और लक्ष्य का मतलब है उदाहरण के रूप में अपनी रचनाएं प्रस्तुत करने वाले रीतिकालीन रचनाओं की एक लंबी श्रृंखला मिलती है, जिनको आचार्य कवि के नाम से संबोधित किया जाता है। विवादों के मध्य सामान्यतः केशव को प्रथम रीतिकालीन आचार्य माना जाता है। इस कारण वे रीतिकालीन काव्य परंपरा के आधारशिला के निर्माता माने जा सकते हैं। परंतु विसंगति यह है कि केशव का मूल्यांकन करने वाले विद्वानों के दो वर्ग बन गए थे, जहाँ एक वर्ग उन्हें हृदयहीन कवि मानता है और दूसरा वर्ग सहृदय कवि मानता है। दोनों की मान्यताओं के पीछे सशक्त आधार हैं। स्वयं केशव की रचनाएं इसका प्रमाण बना बनती हैं। दोनों पक्षों से जुड़े संदर्भों को नियमित देखा जा सकता है। वन मार्ग में राम को देखकर ग्रामवासियों में कोमल संवेदना का जागरण दिखाकर तुलसीदास ने अपनी भावुक तथा मार्मिक कोई दृष्टि का परिचय दिया है। वे ग्रामीणों के मध्य माध्यम से राम, लक्ष्मण तथा सीता के सौंदर्य और सुकुमारता का चित्रण करते हुए कहते हैं, ऐसी मनोहर मूर्ति बिछुरे कैसे प्रीतम लोग जियो है, आखिन में सखी राखी बे जोग इन्हें कीमी के वनवास दियो है। लेकिन केशव के ग्रामीणों इन्हें वन में देखकर इनका परिचय मात्र पूछते हैं और आश्चर्य है कि, कि उनको देखकर शंका व्यक्त करते हैं।
किंदो को ठगो ठगोरी लिन्हे किदो तुम हर हरि श्री हो, शिवा चाहत फिरत हो, केशव की हृदयहीनता। केशव के काव्य में पांडित्य की प्रधानता, इसलिए उसमें सहृदयता के स्थान पर प्राय बौद्धिकता और भावुकता के स्थान पर प्राय हृदयहीनता मिलती है। सरसता एवं सरलता के स्थान पर निरसता एवं क्लिष्टता मिलती है। केशव के पांडित्य के इसी तेवर को देखकर आलोचकों ने उन्हें कठिन काव्य का प्रेत कह दिया है। कठिन काव्य का प्रेत कह दिया है। आचार्य शुक्ल के अनुसार केशव को कवि कवि हृदय नहीं मिला था। उनमें सहृदयता और भावुकता नहीं थी जो एक कवि में होनी चाहिए। वे संस्कृत साहित्य से सामग्री लेकर अपने पांडित्य और रचना कौशल की धाक जमाना चाहते थे, पर इस कार्य में सफलता प्राप्त करने के लिए भाषा पर जैसा अधिकार होना चाहिए वैसा उन्हें प्राप्त न था। मतलब सूखी दाग बनाना चाहते थे। बाबू श्याम सुंदर दास ने भी शुक्ल जी की मान्यताओं का समर्थन किया। उक्त प्रसंग के आधार पर स्पष्ट होता है कि केशव के काव्य पर क्लिष्टता, हृदयहीनता और निरसता का जो आरोप लगाया जाता है उसका प्रमुख कारण उनका पांडित्य एवं चमत्कार प्रदर्शन की प्रवृत्ति। यद्यपि उनमें यद्यपि उन्हें अनेक ऐसे प्रसंग उपलब्ध थे जहाँ वे अपनी श्रेष्ठ काव्यात्मकता का प्रदर्शन कर सकते थे, परंतु वे उनका लाभ नहीं उठा सके हैं। इनमें से कुछ प्रमुख प्रसंगों को हम इस प्रकार देख सकते हैं। रस एवं भावोद्रेक में शिथिलता। केशव ने भावों को जागृत कर रस दशा अवस्था तक पहुंचाने का प्रयास अवश्य किया, किंतु एक हृदय कवि के समान वे रस और भाव को पूर्ण रसोद्रेक या भावोद्रेक तक नहीं पहुंचा सके। रसोद्रेक और भावोद्रेक का मतलब है रस से समाहित और भावों से समाहित। रस के परिपक्व होने से पूर्व ही वे उसे छोड़ देते हैं, जिसे रसाभास, रसोच्छेद, रस शैथिल्य या रस विरोध आदि का आभास होता है। उदाहरण के लिए उगता हुआ सूर्य सामान्यतः लोगों के मन में आनंद, मंगल और आशा का संचार करता है। सूर्योदय के समय का यही सौंदर्य कवियों को चिरंतन काल से सर्जन की प्रेरणा देता रहा है। कविगण भावुक होकर उसके सौंदर्य में डूब जाते रहे, किंतु केशव को उगता हुआ सूरज देखकर कपाली का रक्त से भरा हुआ खप्पर याद आता है और इस कारण उनके द्वारा किए गए श्रृंगार तथा सौंदर्य चित्रण में वत्स और भाव भय का भाव जग उठता है। कि शोणित कलित कपाल यह किल कपालिक काल को, यह कलित लाल के दो लसे दिग्भामिनी के बाल को। मार्मिक स्थलों की पहचान का भाव। एक संवेदनशील कवि अपनी रचना हेतु मार्मिक स्थलों को पहचान कर उन्हें प्रभावी प्रस्तुति देता है, परंतु केशव इस दृष्टि से निष्प्रभावी प्रतीत होते हैं। तुलसीदास की भांति उन्होंने भी राम कथा का उपयोग किया है, परंतु वे उसका रचनात्मक लाभ उठा पाने में असफल रहे। इसके विपरीत उनके बाद मैथिली शरणगुप्त ने श्री राम कथा को आधार बनाकर प्रसिद्धि प्राप्त की। केशव से जुड़ी हुई विसंगति को इसी प्रकार से समझा जा सकता है। इतिवृत्तों एवं वर्णनात्मक संदर्भों की अधिकता। केशव के सभी ग्रंथों में इतिवृत्तों एवं वर्णनात्मक संदर्भों की अधिकता मिलती है। यद्यपि बहुत से संदर्भ ऐसे भी हैं जहां उन्हें भावों का या संवेदनाओं की प्रभावी प्रस्तुति का अवसर उपलब्ध था।
किंतु उन्होंने ऐसा नहीं किया। इससे स्पष्ट होता है कि उनमें एक संवेदनशील कवि की स्वाभाविक सहृदयता का अभाव था। चामचंद्रिका, जहांगीर, जसचंद्रिका, वीर सिंह, देवचरित प्रभृति ग्रंथ इस संदर्भ में उल्लेखनीय है। सर्वत्र पांडित्य प्रदर्शन केशव अपने समय के श्रेष्ठ विद्वान थे। निश्चित रूप से उनका ज्ञान बहुआयामी और व्यापक था। यही कारण है कि उनकी रचनाओं में यही वह बहुलता सहज ही मुखर उठी है। किंतु इसी के चलते उनकी कवि क्लिष्ट और संवेदना शून्य भी बन गई है। उल्लेखनीय है कि एक श्रेष्ठ कवि संदर्भों में परिवर्तन के साथ अपनी रचना के भाव विचार या भाषा में परिवर्तन करता चलता है, परंतु केशव की ज्ञान प्रदर्शन एवं संवेदन शून्यता की प्रवृत्ति कहीं भी नहीं बदली है। उल्लेखनीय कि जहाँ गरीब भारतीय परंपरा में कवियों ने प्रकृति चित्रण में पूर्ण चित्रण किया है, वहीं केशव इस क्लिष्टता से विशिष्टता से बिल्कुल अलग है। उन्होंने प्रकृति चित्रण में आलंबन उद्दीपन के साथ अपनी बात कहने के स्थान पर अपनी योग्यता प्रदर्शन करना ही पसंद किया। यह न्यूनता भी उन्हें हृदयहीन कवियों के वर्ग में स्थापित करती है। अलंकार योजना केशव मूलतः अलंकारवादी कवि हैं। उन्होंने स्वयं घोषणा की है। यद्यपि सुजाति सुलक्षणी सुभरण सरस स्वर भूषण बिनु न विराज ही कविता वनिता मित। यही कारण है कि उनकी प्रत्येक बात को वे अलंकारिक शैली में प्रस्तुत करते हैं और प्रसंगों के औचित्य का ध्यान न रख अपनी हृदयहीनता का परिचय देते रहते हैं। अलंकारों के साथ ही विविध छंदों का प्रयोग भी उनकी हृदयहीनता का परिचायक है। उक्त विवेचन से स्पष्ट है कि केशव अपने युग के महाकवि और आचार्य होते हुए काव्य रचना की दृष्टि से हृदय नहीं थे। उनके ऊपर हृदयहीनता का लगा गया आरोप अनेक संदर्भों में प्रमाणित होता है। इसी हृदयहीनता, अलंकारिक चमत्कार और पांडित्य प्रदर्शन की प्रवृत्ति के कारण उनके काव्य में क्लिष्टता का दोष आ गया है। इसी कारण उन्हें कठिन काव्य का प्रेत तक कह दिया गया है। उनके द्वारा रचित श्लेष पदों में जब चार चार पाँच पाँच अर्थ निकलते हैं तब पाठक की बुद्धि कंठित सी उठती है। ऐसे में उन्हें हृदयहीन कवि कहना सर्वथा उचित लगता है। अगला है केशव सहृदय कवि। यदि सम्यक रूप से विचार किया जाए तो केशव पर हृदयहीनता का लगाया गया आरोप जितना उचित माना जा सकता है उतना ही अनुचित भी। वस्तुतः वे आचार्य कवि थे। उनका मूल्यांकन करते समय हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि वे एक विशिष्ट वर्ग के लिए लेखन कर रहे थे, आम आदमी के लिए कविता लिखना उनका उद्देश्य नहीं था। यह भी उल्लेखनीय है कि वे उस युग में लेखन कर रहे थे जिसमें कवि का सम्मान उसके पांडित्य प्रदर्शन पर निर्भर करता था। वे भी इंसान थे, अतः सम्मान के लिए उनका भी भूखा होना संगत माना जाएगा। इसलिए उनके द्वारा ऐसा किया जाना स्वाभाविक है। परंतु इसी प्रसंग में डॉक्टर रामगोपाल सिंह चौहान की टिप्पणी भी उल्लेखनीय है, जिसके अनुसार श्रेष्ठ कवि वह होता है जो अपने समय की रूढ़ मान्यताओं को तोड़कर उनसे बाहर निकल सके।
केशव ऐसा कर पाने में असफल रहे हैं, इसी कारण हृदयहीनता के रोप के कटघरे में उन्हें खड़ा होना पड़ता है। किंतु केशव की रचनाओं में संवेदना के ऐसे बहुत से अंश भी विद्यमान हैं जो यह संकेत देते हैं कि यदि केशव अपने समय की राजनीतिक अपेक्षाओं से बंधे हुए थे तो बहुत से संदर्भों में उन्होंने मुक्त होकर भी लेखन किया है। इनमें से कुछ प्रसंग इस प्रकार है। विभिन्न रसों का उत्कर्ष। ऐसा माना जाता है कि केशवदास ओरछा के राजा इंद्र सिंह के दरबारी कवि थे। वहाँ की राजनर्तकी प्रवीण राय उनकी शिष्या थी। ऐसी मान्यता है कि उस शिक्षा देने के लिए उन्होंने कवि प्रिया रसिक प्रिया नामक ग्रंथ लिखे थे। कवि प्रिया में उन्होंने अलंकार योजना और रसिक प्रिया में रस योजना का विस्तार से प्रकाश डाला है। अपने समय की एक अनिंद सुंदरी के संपर्क में रहकर वे सौंदर्य बोध से सर्वथा अछूते रहे हैं, ऐसा मानना असंगत है। वृद्धावस्था में अपने श्वेत बालों को देखकर स्वभावतः किसी युवती युवतियों द्वारा बाबा कह देने से उन्हें जो व्यथा हुई वह तथ्य प्रतिपादित करती कि केशव हृदयहीन कवि कदापि नहीं थे। उन्हीं के शब्द हैं, केशव केशन अस करी जस अरि न कराए, कमल वदनी मृगलोचनी बाबा कही कही जाए। संवाद कौशल नाटक अपनी संवाद योजना के कारण सर्वाधिक प्रभावशाली काव्य रूप में माने जाते हैं, क्योंकि संवादों में प्रभावित हो करने की पूर्ण सामर्थ्य होती। केशवदास ने अपने दरबारी जीवन में अपनी वाक चातुर्य का निरंतर परिचय प्रस्तुत किया है। उन्होंने न केवल अकबर और अपने आश्रयदाता इंद्र सिंह के मध्य खड़े हुए विवाद को अपनी इस विशिष्टता के सहारे शांत कराया, बल्कि प्रवीण राय के सौंदर्य पर रिझ उठे। अकबर से उसकी रक्षा भी इसी विशिष्टता के सहारे की। इस संदर्भ में प्रवीण राय के माध्यम से उनके द्वारा भिजवाया गया दोहा इस प्रकार है। विनीत राय प्रवीण की सुनिए साय सुजान, झूठी पत्री भगत है बारी बायस समान। उस पद में जहाँ अकबर के प्रति सम्मान व्यक्त किया गया है, वहीं एक स्वाभिमानी स्त्री की असहाय अवस्था का स्वाभाविक चित्रण भी किया गया है। लेकिन चातुर्यपूर्ण शैली में जिस चुनौती का अंकन किया गया है उसे अकबर का कोई भी स्वाभिमानी पुरुष शायद ही स्वीकार करता। केशव अपने इस संवाद कौशल का परिचय अपनी रचनाओं में भी दिया है। उनके संवाद पात्रों के अनुरूप, प्रसंग के अनुरूप, चरित्र के अनुरूप प्रस्तुत हुए हैं। एक ही पद में एक से अधिक प्रश्नों और उत्तरों को प्रस्तुत करने की क्षमता केशव जैसे सिद्धहस्त रचनाकारों में ही दृष्टिगत होती है। महाकाव्य काव्यत्व। श्रव्य काव्य के अंतर्गत महाकाव्य का सृजन किसी कवि की प्रतिभा की कसौटी माना जाता है। इसके अंतर्गत रचनाकार की समस्त काव्य क्षमता का मूल्यांकन हो जाता है। किसी की केशव की रामचंद्रिका इस दृष्टि से उल्लेखनीय महाकाव्य है। इसकी कथावस्तु सुप्रसिद्ध रामकथा पर आधारित है। इसकी सर्गबद्ध कथा के नायक रामचंद्र हैं। सर्ग मतलब अध्याय।
इसमें श्रृंगार, वीर और शांत रस मुख्य रूप से प्रस्तुत हुए हैं। केशव ने यथावसर अन्य संदर्भों का भी सार्थक प्रयोग किया। इस प्रकार निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है केशव के प्रतिभा संपन्न रचनाकार थे। यद्यपि यह आरोप नहीं सही है कि उन्होंने अपने समय में प्रचलित परंपरागत मान्यताओं के प्रति विद्रोह न करके तदनुरूप पांडित्य प्रदर्शन में ही रुचि दर्शाई थी। परंतु हमें यह भी देखना, ध्यान रखना चाहिए कि केशव सामान्य जनता को नहीं, एक विशिष्ट वर्ग के पाठकों को ध्यान में रखकर लेखन कर रहे थे। इसलिए उनका मूल्यांकन करते समय इस यथार्थ को ध्यान में रखा जाना चाहिए। विद्वानों के एक वर्ग ने सूर व तुलसी के उपरांत निम्न वक्तव्य द्वारा केशव को हिंदी साहित्य का तीसरा श्रेष्ठ कवि माना है। सूर सुर तुलसी शशि उडुगन केशवदास अब के कवि हद्योत सम जह तह करत प्रकाश। आज तक किसी विद्वान ने इस वक्तव्य पर प्रश्न चिन्ह खड़ा नहीं किया है। इससे सिद्ध होता है केशव हिंदी साहित्य के श्रेष्ठ रचनाकार हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और किसी सलाह के लिए आप कमेंट भी कर सकते हैं। अगर queries करनी है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आप मेरे फेसबुक अकाउंट, इंस्टाग्राम अकाउंट और आप मुझे Gmail भी कर सकते हैं। आपको इसकी पीडीएफ का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So thank you and bye.